नमस्कार, तथ्य में आपका स्वागत है। मैं हूं मनीष अवस्थी। तथ्य में हम बात करेंगे चीन की हलक तक पहुंचेगी भारतीय रेल। चीन से बॉर्डर कनेक्टिविटी को लेकर मिल रही चुनौतियों के बीच एक बहुत अच्छी खबर है। भारत के ईस्टर्न सेक्टर में सिक्किम, भूटान, बांग्लादेश और म्यांमार तक करीब डेढ़ लाख करोड़ रुपए में बिछाए जा रहे पांच रेल ट्रैक का काम पैंसठ प्रतिशत पूरा हो गया है, सिक्सटी फाइव परसेंट। रेलवे के उच्च पदस्थ सूत्रों ने बताया कि सब ठीक रहा तो दिसंबर 2024 तक सिक्किम के रंगपो से गंगटोक तक वंदे भारत एक्सप्रेस शुरू कर दी जाएगी। बाद में इसी ट्रेन को नाथुला तक ले जाना है। नाथुला रूट का सर्वे जल्द शुरू हो रहा है। इसका क्लियरेंस वर्क अंतिम चरण में है। Last leg Rangpo Gangtok track Sevoke Riang Melli station बन चुके हैं। तिस्ता बाजार में भूमिगत स्टेशन बनना है। इसके अलावा त्रिपुरा को बांग्लादेश और असम को भूटान से जोड़ने वाले दो international cross border rail route का काम भी अंतिम चरण में। तीन और रेल प्रोजेक्ट है जो भारत को सुपरफास्ट कनेक्टिविटी से चीन के नजदीक ले जाएंगे। रेल अधिकारियों के मुताबिक अभी फोकस सिक्किम और भूटान के रेल प्रोजेक्ट पर है। यह दिन रात काम हो रहा है। चीन सीमा तक वंदे भारत तीन और रेल प्रोजेक्ट त्रिपुरा, मणिपुर, असम को म्यांमार, बांग्लादेश से जोड़ेंगे। International cross border rail project के तहत त्रिपुरा की राजधानी अगरतला से बांग्लादेश के अखौरा रेलवे स्टेशन को जोड़ रहे हैं। कुल आठ सौ बासठ करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट में भारत का पांच किलोमीटर तो बांग्लादेश का दस किलोमीटर का हिस्सा है। अगले जून में इसका पहला ट्रायल होगा, जबकि दिसंबर तक ट्रैक शुरू हो जाएगा। इससे अगरतला से ढाका और फिर कोलकाता जाने में छह घंटे लगेंगे। अभी इकतीस घंटे तक लग जाते हैं। मणिपुर से इम्फाल से मोहरा तक रेल ट्रैक छिरहा है। मोर, मोरे यानसार पर भारत का आखिरी क्षेत्र है। प्रोजेक्ट की डेडलाइन दिसंबर 2024 रखी गई है। दो तिहाई काम हो चुका है। बाद में इस ट्रैक को व्यापार के संपू से थाईलैंड तक बढ़ाने की तैयारी है। असम के करीमगंज जिले से सोहम सरन स्टेशन है जो उन्नीस सौ छियासठ से बंद है। इसे खोला जा रहा है। ये स्टेशन भारत बांग्लादेश सीमा पर अंतिम और निष्क्रिय रेल सुविधा बिंदु है। महिषासन को बांग्लादेश के सिलहट जिले के शाहबाजपुर से जोड़ना है। तो आपने देखा, चीन की हलक तक भारत की रेल पहुंचने में ज्यादा वक्त नहीं है। तथ्य में आज के लिए फिलहाल इतना ही। नमस्कार।